गर्मी का मौसम आ गया है, पौधों को बार बार पानी देना पड़ रहा है और या फिर कोई नया प्लांट बनाना है सीड से, सीड को जर्मिनेट करना है तो कोकोपीट एक ऐसा मीडियम है जो फास्ट ग्रोइंग में हेल्प करता है, जो वाटर को, मॉइस्चर को रिटेन करता है। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है गार्डनिंग विद सुनीता में। तो आज हम कोकोपीट के बारे में बात करने वाले हैं। ये एक ऑर्गेनिक सप्लीमेंट है soil के लिए। इसके एंटी फंगल और वाटर होल्डिंग की कैपेसिटी की वजह से ये बहुत सारे पॉटिंग मिक्स में यूज़ किया जाता है। Cocopeat as a growing medium भी यूज़ किया जाता है। इसमें सीड्स फास्ट जर्मिनेट होते हैं। ये ब्रिक फॉर्म में आता है या फिर पाउडर फॉर्म में आता है। ब्रिक फॉर्म अगर आप पानी में डालते हैं तो ये एक्सपांड हो जाता है। मेरे पास ये फाइव के जी की कोकोपीट की ब्रिक है। ये अगर मैं पानी में डालती हूँ तो ये ट्वेंटी फाइव के जी से ज़्यादा एक्सपांड होती है, ऐसा कहा है। देखते हैं हम आगे। और एक्चुअली ये कोकोपीट होती क्या है? कोकोपीट जो नारियल का ऊपरी कवर होता है, उसको छिलके बोलते हैं या फिर हम हस्क बोलते हैं, उसका मिक्सचर होता है, उसकी पाउडर होती है। उसको कॉम्प्रेस करके ये मतलब फैक्ट्री में इसका फाइबर अलग होता है, इसकी पाउडर अलग होती है। आप इसको घर पर भी बना सकते हो। coconut का जो ऊपरी हिस्सा होता है उसको आप मिक्सी में लगा सकते हो, उसमें से फाइबर अलग करके जो पाउडर बचता है उसको आप यूज़ कर सकते हो। कोकोपीट में कोई भी न्यूट्रिशन नहीं होता है, ना इसमें फास्फोरस होता है, ना इसमें कैल्शियम होता है, लेकिन इसमें थोड़ी मात्रा में सॉल्ट होता है। इसका मेन यूज़ होता है seed germination के लिए। ये बहुत ही लाइट वेट होता है, मिट्टी से भी ज़्यादा लाइट वेट होता है और मॉइस्चर रिटेन करता है, तो बार-बार पानी नहीं देना पड़ता है। आप इसको seed germination के अलावा जो पौधे हम cutting से ग्रो करते हैं, जो उसके लिए जो हम रिच पॉटिंग मिक्स यूज़ करते हैं, उसमें आप 60% कोकोपीट ले सकते हो, 20% सैंड ले सकते हो और 20% वर्मी कंपोस्ट ले सकते हो। इसमें आपका जो cutting है वो अच्छे से रूट डेवलप करता है। ये हल्की होने के कारण, कोकोपीट हल्की हो रही होने के कारण रूट्स इजीली डेवलप हो जाते हैं, उसमें एयर सर्कुलेशन बना रहता है और आपको बार-बार पानी नहीं देना पड़ता है। कई लोग क्या करते हैं कि अपना सीड जर्मिनेट होने के बाद भी इसी में कोकोपीट में ही अपना प्लांट रख देते हैं, लेकिन कोकोपीट में न्यूट्रिशन ना होने के कारण आपका ये प्लांट अच्छे से ग्रो नहीं हो पाता है। तो इस अगर आप परमानेंट कोई प्लांट रखना चाहते हो, कोई सीड से जर्मिनेट कर रहे हो या फिर cutting से कर रहे हो, तब आप कोकोपीट में अच्छे सा अच्छा वाला न्यूट्रिशन जो वैल्यू रहता है, वर्मी कंपोस्ट रहता है, अपना काउडंग कंपोस्ट रहता है, वो उसके साथ सैंड, थोड़ी सैंड और थोड़ी soil मिक्स कर दीजिए ताकि आपका ये पौधा अच्छे से ग्रो करे।
या फिर ये जब सैपलिंग्स बन जाती है तो आप उसको रिपॉट करके किसी दूसरे पॉट में लगा सकते हो, तो वो पौधा अच्छे से ग्रो कर सकता है। अब ये देखिए, मेरे पास ये फाइव, फाइव के जी की को, कोकोपीट है, मैंने नर्सरी से मंगाई थी। तो फाइव के जी वाली ये कोकोपीट ब्रिक है। हम इसका यूज़ कैसे करते हैं वो देखेंगे। अब इसको हम क्या करेंगे, एक बड़े वाले टब में रखेंगे, क्योंकि ये एक्सपांड होती है तो आपको थोड़ा बड़ा टब लेना है। उसमें ये ब्रिक रख देनी है, उसके फिर उसके ऊपर हमें वाटर डालना है, वाटर पोर करना है। ये वाटर को अच्छे से सोख लेती है और एक्सपांड हो जाती है। ये देखिए, इसको एक 10-15 मिनट लगते हैं एक्सपांड होने में। आपका जो क्वालिटी कैसा है कोकोपीट का, उसके ऊपर ये एक्सपांड जल्दी हो जाती है। मैंने ये कोकोपीट नर्सरी से लाई है, आप इसको ऑनलाइन भी ले सकते हो। ऑनलाइन ये वन के जी से लेके आपको 10-25 के जी तक मिल जाएगी। अभी हम पानी और डालेंगे इसमें, जितना पानी ये सोख करता है उसको हम पूरा पानी डालेंगे और 10-15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। फिर देखेंगे अगर ये ऊपर पूरा फूल जाती है और हमें लगता है कि और इसको पानी चाहिए तो थोड़ा और पानी डालेंगे। अब देखिए ये अच्छे से फूल गई है, थोड़ा पानी भी ऊपर रह गया है, तो हम इस कोकोपीट को अच्छे से निचोड़ देंगे, क्योंकि इसमें थोड़ा सॉल्ट की मात्रा होती है तो ये सॉल्ट पानी में चला जाएगा, इसलिए हमें पानी में अच्छे से सोखनी होती है। तो इसको हम अब निकाल के दूसरे टब में रख देंगे। पॉटिंग मिक्स में यूज़ करें या फिर seed germination के लिए या फिर ब्रांच जर्मिनेशन के लिए हम ब्रांच से अगर पौधा आप लगाते हो तो उसको ग्रो करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। और ख़ासकर जो पॉट में लगाते हैं प्लांट्स हम, उसके लिए ये बहुत ही यूज़फुल है। अगर हम ग्राउंड में लगाते हैं, कोई पौधा ग्राउंड में लगाते हैं तो वैसे कोकोपीट उसमें मिक्स करने की ज़रूरत उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि कोकोपीट अच्छे से काम करता है। जो पॉट वाले पौधों पौधे होते हैं उनके लिए अच्छा मीडियम है, क्योंकि ये मॉइस्चर बनाए रखता है। गर्मी के सीज़न में तो मतलब ये हमारे लिए जो मतलब पानी कम दे, देना चाहते हैं अपने पौधों के लिए, उन लोगों के लिए तो ये बहुत ही यूज़फुल मीडियम है। आप इसको अगर आपका ऑलरेडी पौधा किसी पॉट पॉट में रखा है और आपने उसमें कोकोपीट नहीं मिक्स किया है तो आप गर्मी के मौसम में उसको ऊपर से डाल सकते हो। आपको बस थोड़ी सी गुड़ाई करनी है मिट्टी की और इस पॉट में गुड़ाई करने के बाद ऊपर से आप कोकोपीट डाल सकते हो। समर सीज़न में ये बहुत ही अच्छा तरीका है आपके प्लांट को धूप से बचाने का। अगर आप फाइव के जी की ब्रिक लाते हैं, दस के जी की ब्रिक लाती है, लाते हैं तो उसमें से जो बच जाता है वो आप स्टोर करके भी रख सकते हो। ये तीन चार साल तक आराम से चली जाती है। आप इसको थोड़ा सुखा के या फिर किसी कपड़े में लपेट के इसका जो पानी है वो पूरा निकाल के थोड़ा धूप में सुखा के इसको पैक करके रख दीजिए और जब भी आपको चाहिए तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसका यूज़ हमें किन पौधों पे नहीं करना है, उनमें से जो मॉइस्चर पसंद नहीं करते वो वाले प्लांट्स है, जैसे एलोवेरा हो गया, डेजर्ट रोज़ हो गया, लेकिन आ, मतलब जो फ्रूट वाले प्लांट प्लांट्स होते हैं, फल वाले प्लांट्स होते हैं, जो नमी पसंद पौधे हैं जैसे गुलाब हो गया, जिनमें मॉइस्चर रहना चाहिए, प्लांट के लिए वो मॉइस्चर की ज़रूरत होती है, उन पौधों में कोकोपीट बहुत ही अच्छे से काम करता है। तो अगर आप अपने प्लांट में बार बार पानी देना नहीं चाहते हैं, चार पाँच दिन में एक बार में आप पानी दे सकते हो, तो आप अपने पॉटिंग मिक्स में कोकोपीट ज़रूर मिलाइए और कोकोपीट में seed germination ज़रूर कीजिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लांट्स ज़रूर लगाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और ऐसी किसी इंफॉर्मेशन के साथ। Till then bye bye, thank you, take care.